यदि आपका LIC Policy है और आपने प्रीमियम भरना बंद कर दिया है तो शायद आपको पता नहीं है कि LIC के इस सर्कुलर के तहत आपका पैसा नुकसान हो सकता है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सूरज और स्वागत करते हैं आपको हमारे YouTube चैनल पर। आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि यदि आपका पॉलिसी आपने प्रीमियम भरना बंद कर दिया है तो आपका पैसा लॉस हो सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने बताया कि आपका पॉलिसी कब से लैप्स हो जाता है। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें, जिसका लिंक ऊपर आई बटन में आपको दिखाई दे रहा है। तो हम बात करने वाले हैं कि आपका पॉलिसी का प्रीमियम कैसे लॉस हो सकता है। देखिए, जब आप प्रीमियम भरना बंद कर देते हैं, यानी ड्यू डेट के बाद से आपको थर्टी डेज़ का ग्रेस पीरियड दिया जाता है। इस ग्रेस पीरियड के बीच अगर आप प्रीमियम जमा करते हैं तो आपका कोई भी लेट फ़ी भुगतान नहीं करना पड़ता है। यदि आपका ये ग्रेस पीरियड खत्म हो जाता है तो आपको उसके बाद से लेट फ़ी भुगतान करना पड़ता है। और यदि आप उसके बाद भी अगर आप प्रीमियम नहीं जमा करते हैं तो LIC कहता है कि अगर आप अगर आपने प्रीमियम जमा नहीं किया है, यानी कि ड्यू डेट के बाद से अगर आप छः महीने के अंदर भी अगर आप प्रीमियम जमा नहीं करते हैं तो उसके बाद से आपका पॉलिसी को रिवाइव करना पड़ता है। और यदि आपने छः महीने के बाद भी अगर आप रिवाइव रिवाइव नहीं करते हैं तो इस, इसका जो टाइम दिया गया है मैक्सिमम यानी कि फाइव ईयर्स दिया गया है, यानी कि आपका जब से आप प्रीमियम भरना बंद कर देते हैं, यानी उसके जब आपका ड्यू डेट होता है उसके बाद से आपने प्रीमियम भरना बंद कर दिया है, तो उस ड्यू डेट के बाद से आपको पाँच साल तक समय दिया जाता है कि आप उस पाँच साल के बीच में आप अपने पॉलिसी को रिवाइव कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस पाँच साल के बाद भी अगर आप अपने प्रीमियम जमा करके आप अपने पॉलिसी को फिर से शुरू नहीं करते, यानी कि फिर से आप अपने पॉलिसी को रिवाइव नहीं करते हैं, तो उसके बाद से आप अपने पॉलिसी को फिर कभी भी रिवाइव नहीं कर पाएंगे, यानी उस पॉलिसी का सारा पैसा आपका लॉस हो सकता है। तो कब लॉस हो सकता है? यदि आपने तीन साल मिनिमम प्रीमियम जमा नहीं किया है तो आपका वो सारा पैसा लॉस हो सकता है, क्योंकि LIC का कहना है कि यदि आप पूरा आपका टर्म जो है, जो पीपीटी है, उतना दिन अगर आप उतना साल अगर आप प्रीमियम नहीं भरते हैं तो कम से कम आपको टू इयर्स या फिर थ्री इयर्स पुराने पॉलिसी में तीन साल है और नए पॉलिसी में दो साल है। तो इन जो टर्म आपको बताया गया है कि दो साल तीन साल अगर आप प्रीमियम नहीं जमा करते हैं तो आपका पॉलिसी का सारा पैसा नुकसान हो सकता है। और अगर आप मान लीजिए आपने दो साल या फिर तीन साल आपने प्रीमियम जमा कर दिया है और उसके बाद आपने पॉलिसी को लैप्स करके रखा है, यानी आप प्रीमियम भरना बंद कर दिया है, तो प्रीमियम यदि आप भरना बंद कर दिया है तो उस ड्यू डेट के बाद से आपको पाँच साल तक समय दिया जाता है LIC की तरफ से। इस पाँच साल के बीच अगर आप चाहते हैं तो आप अपने पॉलिसी को फिर से रिवाइव कर सकते हैं, और अगर पाँच साल ख़त्म हो जाता है तो आप अपने पॉलिसी को फिर कभी भी रिवाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसमें नुकसान क्या होता है कि आपने यदि तीन साल कंप्लीट या फिर दो साल कंप्लीट नहीं किया है तो आपका पैसा लॉस होगा, क्योंकि आप फ्यूचर में फिर कभी भी आप अपने पॉलिसी को शुरू भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये पाँच साल भी आपका ख़त्म हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि पाँच साल के अंदर आप, अगर आप पॉलिसी को स्टार्ट करते हैं, रिवाइव करते हैं, तो आप आराम से रिवाइव कर सकते हैं और आप अपने पॉलिसी को फिर से चला सकते हैं। तो यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसे ही वीडियोस हमेशा अपलोड करते रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर।